दोस्तों, लोन से जुड़ी किसी प्रकार की समस्या का समाधान आपको इस वीडियो में मिलेगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों, अगर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। दोस्तों, ये सारी जानकारी एक वकील आपको देगा तो बहुत सारे पैसे लेगा और इतनी सारी बातें खुल के नहीं बताएगा, क्योंकि जब तक आप डरेंगे नहीं तब तक आप वकील को पैसा देंगे नहीं, और जब आपका डर ख़त्म हो जाएगा तो वकील किस काम का। दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और रिलैक्स होकर सो जाइए। आपकी सारी समस्याओं का समाधान मैं इस वीडियो में लास्ट तक कर दूंगा। कोई आपका फ्रेंड, रिलेटिव, दोस्त, बंधु, रिश्तेदार, कोई आपका अपना जानने वाला, कोई भी किसी प्रकार का फ्रेंड हो, किसी ने लोन लिया है और बैंक वालों से परेशान है, तो आप उसको ये मेरा वीडियो शेयर कर सकते हैं, उस बंदे की काफ़ी हेल्प हो जाएगी। दोस्तों, इस धरती पर आप इकलौते ऐसे इंसान नहीं हैं जो बैंक से कर्जा लिए हैं और payment नहीं कर पा रहे हैं। इस धरती पर आपके जैसे हज़ारों, लाखों और करोड़ों की संख्या में हैं। तो डरे नहीं, घबराए नहीं, बैंक से लोन लिए हैं तो कोई आपको फांसी या जेल तो नहीं होने वाली है। अब इसमें बैंक वाले कुछ हथकंडे अपनाते हैं, जैसे धमकी देना या फ़ोन पर धमकी देंगे या घर पर आके धमकी दे सकते हैं, या आपके मोहल्ले या समाज में कुछ लोगों से आके कह देंगे कि आपका नाम ये है, इन्होंने बैंक से लोन लिया हुआ, काफ़ी टाइम से payment नहीं कर रहे हैं, जिससे आपके समाज में छवि खराब हो, जिससे लोग आपके बारे में जाने, या आप दबाव में आके आप payment कर दो। बैंक वाले वो सारे हथकंडे अपनाते हैं जिससे आप दबाव में आओ और पैसे को payment जल्दी से जल्दी कर पाओ। अगर कोई बैंक का आदमी या कोई भी ऐसा बैंक का आदमी आके आप, आपके मोहल्ले में धमकी देता है या किसी से बात करता है आपके बारे में, तो आप उसकी वीडियो बनाकर आप उसके खिलाफ लीगल एक्शन ले सकते हैं, ये आपका राइट है। जिस प्रकार से आपने किसी बैंक में अपना बचत खाता खोला हुआ है और आपके बचत खाते में कितना बैलेंस है यह हर कोई नहीं जान सकता आपके अलावा, उसी प्रकार से आपने बैंक से कितना लोन लिया है यह हर किसी को जानने का राइट नहीं है। अगर कोई ऐसा करता है तो ये आपके खिलाफ, ये आपके राइट्स इशू के खिलाफ खिलवाड़ कर रहा है, आप उसके खिलाफ लीगल एक्शन ले सकते हैं। दोस्तों, लोन बहुत प्रकार के होते हैं, आइए स्टेप बाय स्टेप शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला आता है credit कार्ड। अगर दोस्तों आपने किसी प्रकार का credit कार्ड लिया है और उस credit कार्ड का payment नहीं हो पा रहा है, उसका payment भले कितना भी हो, दो हज़ार, पचास हज़ार, दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख, पचास लाख, उस credit कार्ड का payment नहीं कर पा रहे हैं या डिफ़ॉल्ट हो गए हैं या जॉब नहीं रह गई है या पैसा ही नहीं है payment करने का आपके पास, तो आप बैंक से डरिएगा नहीं। आपके पास फ़ोन बहुत सारे आएंगे, आप उन सारे नंबर को ब्लैक लिस्ट में डालते जाइएगा। लगभग दो महीने के बाद फ़ोन आने बंद हो जाएंगे। डेली के दस से पंद्रह बीस फ़ोन आएंगे। जो भी लगता है कि ये बैंक की तरफ से फ़ोन आ रहा है, आप उन्हें ब्लैक लिस्ट में डाल सकते हैं।
ऐसे करने के बाद आपके पास फ़ोन आने काफ़ी कम हो जाएंगे। बीच बीच में धमकी भरे फ़ोन भी आ सकते हैं, मैसेज भी आ सकता है, कोई घर पर आ भी जाएगा आपको समझाने के लिए, डराने के लिए, धमकाने के लिए। आपके पास पैसा नहीं है और क्रेडिट कार्ड का लोन लिया हुआ है या क्रेडिट कार्ड से अपने डिफ़ॉल्ट पेमेंट हो गया या पैसा बहुत बकाया हो गया है, पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं या नहीं करने वाले हैं या नहीं करेंगे लाइफ में, तब भी कुछ आपका बैंक नहीं करेगा। ये अनसिक्योर्ड लोन होता है, इसमें कुछ भी नहीं हो सकता सिवाय आपको परेशान बैंक कर सकती है। बैंक नहीं करती है, कुछ बैंक के एम्प्लॉई हैं जो वो आपको परेशान कर सकते हैं। इस वीडियो को ध्यान से देखिए, जैसे यह मोहतरमा घुलाटी मार के सो रही हैं, ठीक ऐसे ही घुलाटी मारिए और चैन की नींद ले लीजिए, आपका बैंक कुछ नहीं कर पाएगा। बहुत से बहुत होगा तो ये आपका जो केस है एक साल के बाद बैंक डाल देगी लोक अदालत के पास। लोक अदालत में आप जाओ चाहे ना जाओ, आपकी मर्जी है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कोविड के आने के बाद से बहुत से लोगों की जॉब चली गई है, जिनके पास जॉब थी, कहीं ना कहीं किसी प्रकार का लोन चल रहा था। तो इतना मत घबराइए कि आप इकलौते इस धरती पर हैं जो लोन का पेमेंट नहीं कर रहे हैं। आपके जैसे बहुत सारे ऐसे भाई बंधु हैं जो इस समस्या से गुजर रहे हैं और कोई इतना बड़ा गुनाह नहीं किया है आपने कि कोई आपको फांसी या जेल करा दे। बस आपको अपने अधिकार को जानना है, आपको अपने राइट को जानना है। इतना साफ और क्लियर कट भरी बातें यूट्यूब पर आपको कोई नहीं बताने वाला है कि अगर आपने क्रेडिट कार्ड से पेमेंट लिया हुआ है या पेमेंट बाकी है तो आपके हाथ में है पैसा दो चाहे ना दो। अगर पैसा है तो दे दो, cibil score आपका बना रहेगा, दोबारा बैंक से लोन मिल जाएगा। अगर क्रेडिट कार्ड का लोन पेमेंट नहीं किया है तो cibil score आपकी ख़राब होनी होनी है और लाइफ में कभी आपको लोन नहीं मिलना है। लेकिन कुछ ऐसी इमरजेंसी कंडीशन में फंसे हुए हो, आपके पास पैसा नहीं है, आप एक साल, दो साल, तीन साल तक पैसा नहीं देने के मूड में हो तो पैसा ना दो। जब पैसा आए तब पैसा पेमेंट करना। फिलहाल आपके ये राइट से आप इस राइट को जान लो, बैंक आपका कुछ नहीं कर सकता है। हाँ, थोड़े बहुत फ़ोन आएंगे, आपको परेशान करेंगे, या तो आपको नंबर बंद कर दो, जिस नंबर को आपने दिया हुआ है कुछ समय के लिए बंद कर दो, आप इन समस्याओं के से बच जाओगे। बाकी कोई और भी धमकी भरे फ़ोन आ रहे हैं, कोई और परेशानी आ रही है तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो या आप कमेंट बॉक्स में अपना अपनी जो क्वेश्चन है लिख के मुझे कमेंट करिए, मैं आपको तुरंत रिप्लाई करूँगा। दोस्तों, दूसरा है पर्सनल लोन। जिन लोगों ने पर्सनल लोन लिया है उनका किसी प्रकार का पर्सनल लोन चल रहा है, दो लाख का, बीस हज़ार का, पचास लाख का या दस लाख का लोन लिया हो, आखिरी में एक लाख बच गया है, पेमेंट नहीं हो पा रहा है, तो उनकी इन समस्याओं का समाधान आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। दोस्तों, पर्सनल लोन दो प्रकार का होता है। दोस्तों, पर्सनल लोन दो प्रकार का होता है। पहला वो आपका जिस बैंक में सैलरी आ रहा है उस सैलरी के बिहाफ पर आपको पर्सनल लोन मिल गया है, तो पर्सनल लोन में कोई भी वस्तु गिरवी नहीं रखी जाती है।
पर्सनल लोन सिर्फ और सिर्फ आपके सैलरी को देखते हुए मिल जाता है। उसमें क्या होता है, आपको थ्री मंथ की सैलरी स्लिप देनी होती है, आधार कार्ड, पैन कार्ड देना होता है और कुछ फॉर्म पर साइन करना होता है और पाँच कैंसिल चेक मांगा जाता है। तो आपको दस या ग्यारह परसेंट पर आपको पर्सनल लोन मिल जाता है। अगर आपने इस प्रकार से फॉर्म पर साइन करके और पाँच कैंसिल चेकबुक देने के बाद पर्सनल लोन लिया है तो आपका लोन का payment नहीं हो पा रहा है तो थोड़ा आपके लिए दिक्कत वाली बात हो सकती है, क्योंकि जो आपने चेक दिया है उस चेक को बैंक आपके ख़िलाफ़ यूज कर सकता है या उसको चेक को अमाउंट भर के लगा देगा। आपके पास पैसा नहीं होगा तो चेक बाउंस हो जाएगा और चेक बाउंस होने पर एक आपके ख़िलाफ़ केस बन सकता है। तो उस केस में भी बहुत बड़ा सज़ा नहीं होता है। ऐसा नहीं कि वो चेक बाउंस हो गया तो आपको जेल हो जाएगी, हाँ, लेकिन थोड़े बहुत फॉर्मेलिटी होती है, आपको कोर्ट में पेशी होना पड़ सकता है। तो पर्सनल लोन अगर आपने लिया हुआ है तो बैंक से बात करके, सेटलमेंट करके या किसी भी तरीके से करके आप अपना लोन payment कर सकते हैं। या अभी पैसा नहीं है तो बात करके बता सकते हैं कि अभी पैसा नहीं, थोड़ा मुझे टाइम चाहिए, छः महीने एक साल का, उसके बाद आप payment कर पाओगे। दोस्तों दूसरा होता है कि आपका सैलरी उसी बैंक में आ रहा है और आपके पास अकाउंट पर ऑफ़र आ रहा है पीएल का, अपने डॉक्यूमेंट दिए आपको पर्सनल लोन मिल रहा है। ऐसे बहुत सारे बैंक करते हैं, जैसे एक्सिस बैंक करता है, एचडीएफसी करता है, आईसीआईसीआई भी करता है। लगभग सारे प्राइवेट बैंक इस हथकंडे का लाभ उठाते हैं। होता इसलिए है कि बिना डॉक्यूमेंट भी नहीं देना होता है आपको और उसका थोड़ा इंटरेस्ट अधिक होता है, वो आपका इंटरेस्ट पड़ जाता है अट्ठारह से बाईस परसेंट तक या पच्चीस परसेंट तक भी जाता है। वो आपके अकाउंट पर ऑफ़र आया होता है तो प्राइवेट बैंक आपको वो इस प्रकार का लोन देता है। अगर उस टाइप का लोन अगर आपने लिया हुआ पर्सनल लोन के लोन का, तो अगर उसका आपने payment नहीं कर पा रहे हैं तो उसमें कोई घबराने की बात नहीं है। उसका उस पर्सनल लोन का इंटरेस्ट थोड़ा काफ़ी हाई होता है, अठारह से वो बाईस बाईस परसेंट या पच्चीस परसेंट तक भी जाता है। तो एक तरह का एक तरह का वो भी अनसिक्योर्ड लोन ही हुआ, क्योंकि उस लोन को लेने के लिए आपने कोई भी डॉक्यूमेंट अपना या किसी प्रकार का सैलरी स्लिप या कोई आपने ऐसा कुछ डॉक्यूमेंट नहीं दिया था, तो वो अनसिक्योर्ड लोन में आया। अगर उस टाइप का लोन अगर आपका payment नहीं हो रहा है या payment करने में दिक्कत आ रही है, पैसा नहीं है या जॉब चली गई है या payment नहीं करना चाहते हो, तो आप payment नहीं करोगे तो बैंक आपका कुछ नहीं कर सकता है, आपके पास फ़ोन आएगा, आपको परेशान किया जाएगा। इस सब प्रॉब्लम से बचने के लिए आपने जो अकाउंट खुलवाया था या जो लोन लिया था उसमें अपने फ़ोन नंबर दिया था, उस फ़ोन नंबर कुछ समय के लिए बंद कर दो या डेली के दस पंद्रह फ़ोन नंबर से फ़ोन आएंगे, उन फ़ोन नंबर को ब्लैक लिस्ट में डालते जाओ। लगभग एक से दो महीने में होने के बाद फ़ोन आने लगभग बंद हो जाएंगे या ना के बराबर हो जाएंगे।
पर चिंता वाली बात उनके लिए है जिन्होंने पर्सनल लोन लिया है, बैंक में जाके चेक 5 चेक दिया हुआ है और अपना सैलरी स्लिप देने के बाद उनको पर्सनल लोन मिला है और उसका इंटरेस्ट रेट 12% के आसपास है या बारह दस से बारह के बीच में है, तो उस वाले पर्सनल लोन के खिलाफ थोड़े से वो दिक्कतें आ सकती हैं। तो इसलिए उस लोन का payment आप बैंक से बात करके कैसे भी आप payment करके उसका निपटारा करा लें, या किसी और दोस्त मित्र से पैसे लेकर थोड़े बहुत बच रहे हो तो उसको payment करके ख़त्म कर दें, क्योंकि वो लोन आपको दिक्कतें या प्रॉब्लम में डाल सकता है। दोस्तों, इसके अलावा भी बहुत सारे लोन होते हैं, अगर उनके बारे में वीडियो बनाता तो वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती। दोस्तों, इसके अलावा कोई आपका क्वेश्चन है या कोई राय है तो कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। कोई ऐसी आपकी समस्या है जो समाधान नहीं हो पा रही है लोन के अलावा तो आप मुझे कमेंट करें या मेरा व्हाट्सअप नंबर पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर है seven eight two seven one three two six four five. Description में मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर डाल दिया है, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। कोई आपका ऐसा क्वेश्चन है तो आप मुझे लिख के भेजें, मैं आपका रिप्लाई तुरंत करूँगा। हो सके मैं कॉल का रिप्लाई ना कर पाऊँ, अगर आप व्हाट्सअप करते हैं तो आपके प्रॉपर मैसेज का रिप्लाई मैं करूँगा। कोई आपका रिलेटिव, कोई दोस्त बंधु लोन की समस्याओं से जूझ रहा हो तो आपको ये वीडियो उनको शेयर कर सकते हैं, उनको काफ़ी हेल्प हो जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।